आप सभी साथियों का mnt news network में स्वागत है। साथियों, मैं राजा गौतम। साथियों, जैसे कि आपको पता है कि अभी हम इधर लगभग एक हफ्ते से झारखंड के दौरे पर हैं और आज हम पहुंचे हैं गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र में और आज हमारे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया के प्रत्याशी, जिनका नाम है Pramod Ram, और वो पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया से गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी है। आइए हम जानते हैं कि वो किस तरीके से अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं, क्या उनके मुद्दे हैं और क्या उनको लग रहा है इस लोकसभा क्षेत्र में। सबसे पहले हम उनका परिचय जान लेते हैं। सर, आपका पूरा परिचय?
जी, मेरा नाम मूल निवासी Pramod Ram हुआ और People's Party of India Democratic के प्रत्याशी गिरिडीह लोकसभा से हूँ और मेरा चुनाव चिन्ह है फलों की टोकरी और क्रम संख्या सात।
जी। आपने चुनाव लड़ने का क्यों सोचा?
चुनाव हम इसलिए लड़े हैं सर कि चुनाव की जो पिछले सत्तर पचहत्तर सालों से जो चुनाव हो रही है, बीजेपी कांग्रेस के माध्यम से जो चुनावें हो रही है, वो हमारे मूल निवासी एससी एसटी ओबीसी के लिए कुछ भी नहीं कर रही है। यानी कि संविधान में जो लिखा है कि समान अधिकार मिलना चाहिए, समान शिक्षा मिलना चाहिए, लेकिन वो अभी भी नहीं मिल पा रही है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो पूंजीवादियों की जो राजनीतिक रही पचहत्तर से सत्तर सालों से, वो अपने ही हितों के लिए काम कर रही है, ना ही S C S T O B C और एवं कन्वर्टेड माइनॉरिटियों के लिए काम किया। इसीलिए People's Party of India Democratic संविधानवाद की राजनीति करना चाहती है और सभी को समान अधिकार दिलाना चाहती है।
आ, सर, बहुत सारी पार्टियां अभी चुनावी मैदान में हैं, तो कांग्रेस, बीजेपी, बड़ी पार्टियां भी या क्षेत्रीय पार्टी भी हमने देखा यहाँ चुनावी मैदान में अपने कैंडिडेट उतारे हैं, तो आपने पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया ही क्यों चुनी? क्या खास बात है आपकी इस पार्टी में?
Sir, People's Party of India Democratic का ये खास बात है कि People's Party of India Democratic संविधानवादी बात करती है, सभी को समान अधिकार देने की बात करती है, सभी को समान शिक्षा देने की बात करती है, सभी को स्वाभिमान जीने की अधिकार की बात करती है। और एससी एसटी ओबीसी मूल निवासियों के लिए अभी पिछले सत्तर पचहत्तर सालों से जो भी पार्टी बनी है, जो भी पार्टियां बनी है, वो उनके हित में काम नहीं कर रही है और ना ही करना चाह रही है। इसीलिए People's Party of India Democratic को मैंने चुना और ये संविधानवाद की राजनीति करती है, इसीलिए हमने People's Party of India Democratic के माध्यम से जुड़ा और मुझे PPID ने गिरिडीह लोकसभा प्रत्याशी के लिए मुझे चुना और मैं अभी चुनाव में खड़ा हूं और प्रचार भी कर रहा हूं। ये लोकतंत्र पार्टी है और ये संविधानवादी पार्टी है और सभी को लोकतंत्र के माध्यम से सभी को अपना अपना हिस्सा जो समान अधिकार मिलना चाहिए वो देगी।
तो आपको क्या मुद्दे, आपको यहाँ क्षेत्रीय मुद्दे लगे आपको झारखंड में, किन मुद्दों को लेकर आपकी पार्टी और आप चुनावी मैदान में आए हैं?
देखिए, अभी हम गिरिडीह क्षेत्र का दौरा कर रहा हूँ तो यहाँ के लोग संवैधानिक जो अधिकार होना चाहिए, सांसद का क्या काम होना चाहिए, वो जनता का अभी भी पता नहीं है। हम जहाँ भी जा रहे हैं तहाँ बोल रहे हैं कि वहाँ भी बोल रहा है कि हम रोड रोड हमें बना दीजिए, घर बना दीजिए, लेकिन सांसद का ये काम नहीं है। सांसद का ये काम है कि संवैधानिक रूप से जो नीति बनना चाहिए वो सभी के हितों में आना चाहिए और सभी के हितों का काम होना चाहिए। और संवैधानिक रूप से जो शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, रोटी, कपड़ा, मकान की जो व्यवस्था होनी चाहिए वो होना चाहिए। लेकिन अभी जनता जो है, सांसद का क्या चुनाव होता है, सांसद कौन होते हैं, विधायक कौन होते हैं, उनका क्या काम होता है, उनको पता नहीं है। हम बता रहे हैं लोगों के कि सांसद वो पूरे गिरिडीह लोकसभा हो या धनबाद लोकसभा हो, जो भी लोकसभा हो, उनके जो जनता होते हैं वो जनता के हितों में कानून बनाती है, नीतियाँ बनाती है, जिसमें शिक्षा समान मिल सके, स्वास्थ्य समान मिल सके, रोजगार समान मिल सके और सभी के हिस्सेदारी के बात कर सके। इसीलिए सांसद भवन में उनको भेजना चाहिए कि सभी के हितों की बात कर सके।
जिस तरीके से आपने बताया कि आप दौरा कर रहे हैं, तो लोगों के क्या सवाल आपके सामने आ रहे हैं जो आपको मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं आपके प्रचार में?
मुश्किल है सर, बीजेपी कांग्रेस ने पचहत्तर सत्तर सालों से मुफ्तखोरी का जो आदत लगाया हुआ है कि मुझे पाँच सौ दो, मुझे हज़ार दो, तब मैं आपको वोट करूँगा, ये सवाल सुनने को मिल रही है। लेकिन हमने बताया जनता को कि आपको शिक्षा चाहिए या रोज़गार चाहिए या फिर पैसा चाहिए। लोग बोल रहे हैं कि मुझे पैसा ही दो, यानी कि मुफ्तखोरी का आदत जो लगाया हुआ है जनता को, वो उनको शिक्षा से अभी मतलब नहीं है फ़िलहाल। लेकिन पाँच साल बाद जब वो हमारे बीत जाते हैं, हमारे जनता के ऊपर से जो अभी हम लोग चुनाव प्रक्रिया में पाँच साल फिर रोना रोता रोना पड़ता है पब्लिक को, और बाद में बोलती है कि वो सांसद मेरा काम नहीं किया, ये सांसद मेरा काम नहीं किया। तो हमने लोगों को बताया ये मुफ्तखोरी का आदत हटाइए, ये मुफ्तखोरी हमारे S C S T O B C समाज, मूल निवासी समाज को पूरे गर्त में ले जा रही है। और हम चाहते हैं कि मुफ्तखोरी का आदत People's Party of India Democratic धीरे धीरे कंट्रोल करेगी और हम विचार से अपने हितों में बात कर रहे हैं और अपने वोटों को हम मांग रहे हैं। यही हम जनता, गिरिडीह की जनता से अपील करते हैं। जी, मैं गिरिडीह जनता वासियों से ये अपील करना चाहता हूँ कि People's Party of India Democratic लोकतांत्रिक है, संविधानवाद की बात करती है, सभी के जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसकी इतनी हिस्सेदारी की बात करती है। मैं अपील करना चाहता हूँ गिरिडीह जनता वासियों से कि मेरा चुनाव चिन्ह है फलों की टोकरी, क्रम संख्या सात है। मैं जहाँ तक पहुँच रहा हूँ, आप सभी मुझे People's Party of India Democratic को सहयोग करें और ये पार्टी लोकतांत्रिक है, सभी की हिस्सेदारी की बात करती है। मैं पुनः आप सभी को जय भीम, जय मूल निवासी और M N M N T news network को भी मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा।
MNT news network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।